नमस्कार दोस्तों, CricketwithSachinBora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों का ये क्वेश्चन भी है और डाउट भी है उनको कि जो हमारी पिच की लेंथ है उसमें फुल लेंथ एरिया जो yorker बॉल आती है वो कितनी meter duri में yorker बॉल का जो मार्किंग है वो होता है, फुल लेंथ kitne meter door होता है, gud lenth kitne meter door होता है crease से, और जो है short ball kitne meter door होता है। अगर आप एक बॉलर या बल्लेबाज दोनों में से कोई भी हो तो दोनों को ही जानना ज़रूरी है, क्योंकि आप उसी हिसाब से बॉलिंग का प्रैक्टिस करेंगे। गुड लेंथ एरिया की, फुल लेंथ एरिया की, जो भी आप बॉलिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हो वो meter में आप मार्किंग करके आप प्रैक्टिस कर सकते हो। batsman हो तो आप उस लेंथ को पिक करने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि कौन सा लेंथ kitne meter duri में होता है। इसके अलावा बहुत सारे दोस्तों का ये भी क्वेश्चन था कि पूरा जो पिच है उसका कितना मार्किंग होता है, कितना meter पिच होता है पूरा, जो बॉलिंग से लेके बैटिंग तक, विकेट से लेके विकेट तक। उसके अलावा विकेट से लेके जो जहाँ पे batsman खड़ा रहता है वो कितना meter का होता है। कई बार हम गांव घरों में तो हम ऐसे बोल देते हैं डेढ़ बैट नाप लेते हैं, एक बैट फुल नापते हैं, उसके बाद जो हमारा हैंडल है उसको नाप के ऐसे आइडिया से लगा लेते हैं। लेकिन एग्जैक्ट मार्किंग कितनी होती है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों, अगर इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि इस तरह के आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों, मैं आपको ले चलता हूँ मोबाइल के स्क्रीन पर। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये मैप मैंने बना दिया है। सबसे पहले मैं बताऊंगा जो ये स्टंप हैं और ये भी स्टंप्स हैं, दोनों के यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस होता है वो होता है बाईस गज। हम अक्सर लिखते हैं बाईस गज, बाईस यार्ड और बीस ट्वेंटी पॉइंट वन टू, बीस दशमलव वन टू meter, ये होती है इसकी लेंथ। उसके बाद जो ये पूरा विकेट से विकेट है, उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है ये वाला crease, जहाँ पर से जहाँ पर batsman खड़ा रहता है और बॉलर का जो पैर है यहाँ से आता है। देखिए यहाँ से बॉलिंग करके आता है और ये पैर यहाँ पे लास्ट तक कदम रखता है। यहाँ से यहाँ के जो बीच की दूरी है, ये वाला लाइन मैंने बना रखा है, ये होता है seventeen point six eight metre, इतना होता है ये। ये देखिए, ये जानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद जो ये batsman यहाँ पर खड़ा रहता है तो इसकी जो दूरी है, ये डिस्टेंस है, ये, ये हमारा रहता है एक दशमलव दो दो, one point two two metre. ये हम बैट से नापते हैं अक्सर, लेकिन करेक्ट जो मेजरमेंट है वो ये है। अब जो है हमारा आता है लेंथ की बात, जो हम हमेशा करते हैं कि लेंथ जो यहाँ पे विकेट है, विकेट से लेके दो meter आगे ये लाइन मैंने बना रखी है, टू meter, दो meter आगे जो है यहाँ पे आता है yorker length. Yorker length आता है, जो इसके आगे चला जाता है वो आता है फुल टॉस। तो ये दो meter आगे yorker लेंथ है उसके बाद एक और लाइन दिया है, ये चार मीटर का होता है और यहाँ पे होता है छः मीटर। तो दो मीटर से लेके छः मीटर तक जो डिस्टेंस है ये होता है full length, full length होता है। और यहाँ पे जो दो मीटर है ये है yorker, ये याद रखना। आप चार मीटर का एक ऐसे डिस्टेंस बनाया हुआ है। उसके बाद छः से लेके यहाँ पे होता है आठ मीटर, छः से लेके आठ मीटर का जो लेंथ है ये है gud lenth. उसके बाद इसमें भी दो लाइनें दी है मैंने, देखो ये दो मीटर का पूरा है तो इसमें जो एक एक मीटर है, एक एक मीटर, इसको बैक ऑफ द लेंथ भी बोलते हैं, इसको gud lenth. हालांकि ये पूरा gud lenth माना जाता है लेकिन इसको बैक ऑफ द लेंथ और gud lenth. उसके बाद इसके बाद ये जो पूरा यहाँ पे ये हाफ पिच है ये लगभग दस मीटर में आ जाता है, दस मीटर में आ जाता है। यहाँ के जो पीछे की बॉल है वो पूरी short ball बोलते हैं, short ball. यहाँ से पीछे कहीं भी आप बॉलिंग दो वो short ball में काउंटिंग होता है। जो बहुत ही ज़्यादा पीछे से पटका के बॉल देता है वो लगभग बाउंसर चला जाता है, और लगभग जो थोड़ा इस एरिया से आगे को देता है वो लगभग कंधे के लेवल तक बॉल जाती है। दोस्तों आजकल ये full length एरिया को slot ball भी बोलते हैं, S L O T slot. और जो ये gud lenth एरिया है इसको lenth ball भी बोलते हैं, नया नाम आजकल सुनने में आ रहा है। इसके अलावा दोस्तों ये जो ये वाली चौड़ाई है, ये पिच की यहाँ से यहाँ तक जो चौड़ाई होती है, ये ये लंबाई होगी, ये चौड़ाई होगी, ये जो चौड़ाई है ये होती है थ्री पॉइंट फाइव मीटर। ये जानना भी ज़रूरी है, जब आप एक फिक्स पिच बनाते हैं तो इसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि ये चीज़ें आपको जानना। दोस्तों अब आप इसके अकॉर्डिंग अपना पिच का मार्किंग करके एक फीता लेके नाप के बैटिंग या बॉलिंग दोनों की प्रैक्टिस इस हिसाब से कर सकते हैं। आपको क्लियर हो गया होगा कि कौन से kitne meter दूर में से gud lenth है, कितना full length है, इस हिसाब से आप बॉलिंग का प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you, धन्यवाद।